जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, दुनिया में अब ढके छुपे नहीं है कि Turkey और Pakistan एक तरीके से मिलिट्री अलायंस के तहत एक दूसरे का मदद कर रहा है और Pakistan द्वारा अब Turkey के इलीगल लड़ाई को अपने सैनिक और आतंकी ग्रुपों द्वारा भी लड़ा जा रहा है। पर ग्रीस मीडिया के रिपोर्ट को अगर माने तो अब Pakistan की तरफ से Turkey के F-16 को उड़ाने के लिए भी अपने फाइटर पायलट भेजा जा रहा है। दोस्तों, आज के वीडियो के सबसे पहले अपडेट में मैं आप लोगों को Turkey और Pakistan के इसी गठबंधन के बारे में बताऊंगा, साथ में ये भी बताऊंगा कि क्यों ऐसा जरूरत पड़ा कि Turkey को Pakistan से पायलटों को इंपोर्ट करना पड़ा। जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में रशिया के लाइट टैंक sprut-sd के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि भारत को क्यों इन टैंकों का काफी ज्यादा आवश्यकता है। तो दोस्तों, जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, हाल ही में Turkey के कुछ इंटरनल रिपोर्टों में खुलासा किया गया है कि Turkey के पास फाइटर पायलटों का काफी कमी है। Turkey द्वारा इस कमी को पूरा करने के लिए फाइटर पायलटों को रिक्रूट करने का एक प्रोग्राम भी लॉन्च किया गया था, जिसके तहत टोटल 554 नया पायलटों को रिक्रूट करना था, जिनमें 190 फाइटर पायलट होना चाहिए था। पर इससे भी Turkey का पायलटों के जरूरत पूरा नहीं हुआ। 2014 के एक रिपोर्ट के मुताबिक उस समय Turkey का सिचुएशन सबसे खराब था। तब पायलट टू एयरक्राफ्ट का रेशियो Turkey में सबसे निचले स्तर करीबन 0.65 था। लेकिन तब Turkey द्वारा इन मुद्दों के ऊपर ध्यान देते हुए कुछ नया पायलटों को रिक्रूट किया गया और 2017 में इसे सुधार के पायलट टू एयरक्राफ्ट रेशियो 0.37 तक लाया गया। पर दोस्तों, इस दरमियान Turkey के तरफ से नया पायलटों के रिक्रूटमेंट के अलावा Pakistan से भी फाइटर पायलटों को इंपोर्ट किया गया। दोस्तों, कुछ रिपोर्टों में यह भी खुलासा किया गया है कि Turkey के जो फाइटर पायलट है वो समय से पहले रिटायरमेंट ले ले रहे हैं या फिर फोर्सेस में काम करना नहीं चाहते हैं। इवन जो Turkey के पास पायलट है उनका प्रोफेशनलिज्म को लेकर भी सवाल उठने लगा था, इसीलिए Turkey द्वारा एक नया फाइटर प्रोग्राम को भी लॉन्च किया गया था, जिसके तहत नॉन टर्किश पायलटों के द्वारा अपने फाइटर पायलटों को ट्रेन किया जाना था। दोस्तों, इसके लिए Turkey द्वारा अमेरिका से भी परमिशन लिया गया ताकि नॉन टर्किश पायलटों द्वारा Turkey के F-16 को फ्लाई किया जाए। पर दोस्तों, इनिशियली Turkey के इन रिक्वेस्ट को अमेरिका द्वारा ठुकरा दिया गया, पर बाद में अमेरिका के तरफ से Saudi अरबिया और कतर के पायलटों के लिए परमिशन दिया गया था। पर कोवर्टली Turkey द्वारा Pakistan को रिक्वेस्ट किया गया कि Pakistan अपने ट्रेनर पायलटों को Turkey भेजे ताकि Turkey के F-16 के पायलटों को ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जा पाए। दोस्तों, ग्रीक मीडिया द्वारा भी हाल ही में रिपोर्ट किया गया है कि Turkey के F-16 के पायलटों को Pakistan के पायलटों द्वारा खाली ट्रेनिंग नहीं दिया जा रहा है, बल्कि Turkey के F-16 को Pakistan के पायलटों के द्वारा फ्लाई भी किया जा रहा है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं कि क्यों Turkey द्वारा सिर्फ Pakistan के पायलटों को ही चुना गया। दोस्तों, दुनिया में ऐसे बहुत सारे देश है जो अमेरिका के F-16 का इस्तेमाल कर रहे हैं, पर ज्यादातर देश अमेरिका के मर्जी के खिलाफ जाके Turkey का मदद नहीं कर सकता। अमेरिका द्वारा जिन देशों को परमिशन दिया गया था वो भी ऐसा कोई काम नहीं करेगा जो अमेरिका के मर्जी के खिलाफ हो। पर Turkey द्वारा अपने पायलटों को खाली ट्रेनिंग नहीं देना था, बल्कि Mediterranean Sea में Turkey का जो ग्रीस के साथ झड़प चल रहा है उसमें भी Turkey को मदद चाहिए था। इस दरमियान कोई भी ऐसा देश नहीं है जो Turkey को ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करे और ग्रीस के खिलाफ Turkey को मजबूत भी करे। पर Pakistan एक ऐसा देश है जो F-16 का इस्तेमाल भी करता है और Turkey के साथ अच्छा दोस्ती भी रखा है। और खाली ऐसा नहीं, वो इलीगली Turkey को बहुत तरीके से मदद भी कर रहा है, जिनमें आतंकी ग्रुपों को सप्लाई करके Azerbaijan और Armenia के लड़ाई में हस्तक्षेप करना भी शामिल है। और दोस्तों यही कारण है जहां पे Turkey के पास और कोई ऑप्शन नहीं रहा बोल के Pakistan से पायलटों को इंपोर्ट किया जा रहा है। और दोस्तों इन बातों को लेके Pakistan के अंदर कुछ लोग ऐसे भी है जो हल्ला मचाएंगे कि उनके पायलट बहुत बेहतरीन है बोल के ही Turkey द्वारा Pakistan के पायलटों को ही बुलाया जा रहा है। पर असल मुद्दे को देखें तो आप सब लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से Pakistan के F-16 को इंडिया के मिग 21 ने मार गिराया था। Turkey के पास कोई चारा नहीं बचा है और Turkey किसी और देश से मदद नहीं ले सकता है बोल के Turkey के द्वारा Pakistan के पायलटों को ही बुलाया गया, जबकि इससे अब खामियां दोनों देशों को ही उठाना पड़ सकता है, क्योंकि दोनों देशों के पास ही F-16 है और अमेरिका इस तरीके का बातों का कोई परमिशन नहीं दिया था। दोस्तों अब चलिए जानते हैं कि इंडिया और चाइना के झड़प के दरमियान भारत को रशिया के sprut-sd नामक टैंक डिस्ट्रॉयर का इतना ज्यादा जरूरत क्यों है। दोस्तों इंडिया और चाइना के लद्दाख में झड़प के दरमियान आप सब लोगों को पता ही होगा कि चाइना के तरफ से जहां पे type 15 लाइट टैंकों का डिप्लॉयमेंट किया गया है, वहीं पे भारत द्वारा अपने T90 और T72 जैसे भारी भरकम टैंकों का डिप्लॉयमेंट किया गया। दोस्तों भारत के ये टैंक चाइना के टैंकों के ऊपर भारी तो है, लेकिन ये वजन में भी चाइना के टैंकों की तुलना में भारी है और इसी वजह से भारत को अब एक लाइट टैंक का जरूरत भी है। दोस्तों हाल ही के सिचुएशन को अगर देखें तो अभी तक भारत चाइना के ऊपर टैंक के मामले में बढ़ोतरी रखा हुआ है, पर लाइट टैंक अगर भारत के बेड़े में शामिल होता है तो ये बढ़ोतरी और ज्यादा आगे बढ़ जाएगा। लाइट टैंकों के जरूरतों को पूरा करने के लिए जहां पे डीआरडीओ की तरफ से ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है और डीआरडीओ का कहना है कि जल्द से जल्द इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए लाइट टैंकों का निर्माण कर लिया जाएगा, जिसे इंडिया आसानी से लद्दाख के हाई ऑल्टीट्यूड एरिया में डिप्लॉय कर देगा। वहीं पे आर्म फोर्सेस के तरफ से इस गैप को पूरा करने के लिए लाइट टैंकों को फॉरेन कंट्री से इंपोर्ट करने का भी सोच विचार रखा जा रहा है। दोस्तों अगर कोई फॉरेन कंट्री से लाइट टैंक इंडियन आर्मी के लिए इंपोर्ट किया जाता है तो इनमें संभावनाएं सबसे ज्यादा रशिया के लाइट टैंक sprut-sd का होगा। दोस्तों ये मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि इन टैंकों में काफी ऐसे कुछ खासियत है जो इन टैंकों को चाइना के खिलाफ तो मजबूत बनाएगा ही, साथ में इंडियन आर्म फोर्सेस के इस्तेमाल के लिए भी काफी बेहतरीन टैंक बनाएगा। दोस्तों ये टैंक खाली एक हल्के वजनी टैंक नहीं है, बल्कि ये एक भारी भरकम टैंक का तोप भी इस्तेमाल कर रहा है। मतलब हल्के वजनी होने के बावजूद इसमें 125 मिलीमीटर का गन का इस्तेमाल किया गया है, जो गन रशिया के main battle tank T ninety, T seventy two और T fourteen आर्माता जैसे टैंकों में इस्तेमाल होता है। दोस्तों इससे दुश्मन के ऊपर फायर पावर में काफी ज्यादा बढ़ोतरी भी मिलेगा, जबकि इसके अलावा लॉजिस्टिक में भी भारत को मदद मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी T90 और T72 में जिन एमुनेशनों का इस्तेमाल किया जा रहा है उनका ही इस्तेमाल इन टैंकों में भी किया जा सकेगा। इवन भारत द्वारा जो एंटी टैंक एमुनेशनों का डेवलपमेंट किया गया है उसे भी इन छोटे आकार के टैंकों के द्वारा दागा जा पाएगा।
दोस्तों, रशिया के ये स्प्रूट्स एचडी टैंकों को फिलहाल रशिया के एयरबोर्न डिवीजन द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। साथ ही साथ ये खाली एक हल्का टैंक नहीं बल्कि इसे एक एम्फीबियस टैंक डिस्ट्रॉयर भी कहा जा सकता है। सिमिलर जिस तरीके का टैंक डिस्ट्रॉयर अमेरिकी फोर्सेस द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, ये लगभग उसी तरीके का है, लेकिन अमेरिकी फोर्सेस के टैंक डिस्ट्रॉयर के पास जहाँ पे 100 मिलीमीटर के गन है, वहीं पे इसके पास 125 मिलीमीटर के गन है। दोस्तों, रशिया के इन स्प्रूट्स एचडी टैंकों का वजन सिर्फ अठारह टन है और इसे आसानी से एयर ड्रॉप भी किया जा सकता है। जबकि दूसरे तरफ चाइना द्वारा जो type 15 टैंकों का डिप्लॉयमेंट लद्दाख के हाई ऑल्टीट्यूड एरिया में किया गया है, उनका वजन को देखें तो ये करीबन स्प्रूट्स एचडी के तुलना में दुगना वजनी है और इन टैंकों के पास 105 मिलीमीटर के गन है। पर कुल मिला के चाइना का टैंक और रशिया के स्प्रूट्स एचडी को अगर कंपेयर किया जाए तो ये वजन में भी काफी हल्का है और फायर पावर में भी काफी आगे है। पर इसके अलावा इसका सबसे बड़ा खासियत यह है कि इसे एक टैंक डिस्ट्रॉयर कहा जाता है, मतलब खास करके ये दूसरे टैंकों को तबाह करने के लिए इस्तेमाल हो सकता है। द्वितीय विश्व युद्ध के समय में जहाँ पे एंटी टैंक आर्टिलरी और एंटी टैंक गनों की मदद से टैंकों को ध्वस्त किया जाता था, वहीं पे द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होने के बाद ये जिम्मेदारी टोटली एंटी टैंक मिसाइल या फिर एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों के पास पहुंच गया। पर अभी भी रशिया द्वारा कुछ टेक्नोलॉजियों के ऊपर काम किया जा रहा है जो एक टैंक से दूसरे टैंकों को आसानी से ध्वस्त कर सकता है। पर दोस्तों, स्प्रूट्स एचडी का सबसे बड़ा एडवांटेज है इसका एम्फीबियस होना। आप सब लोगों को पता ही होगा कि लद्दाख के एरिया में बहुत सारे ऐसे जगह है जहाँ पे अब तक ब्रिज का निर्माण नहीं हुआ है और गर्मी का शुरुआती समय से ही जब बर्फ पिघलने लगता है तो छोटे छोटे नदी और पानी का तालाबों का संख्या बढ़ जाता है। और दोस्तों, एम्फीबियस टैंक होने के मतलब ये है कि ब्रिज अगर नहीं भी हो तो आसानी से ये टैंक ऐसे छोटे मोटे बाधाओं को पार कर पाएगा। इवन हल्के वजनी होने के वजह से ये उबर खाबर रास्ते में भी आसानी से ऑपरेट हो पाएगा, जो टैंकों के मोबिलिटी और डिप्लॉयमेंट के समय को भी काफी कम कर देगा। दोस्तों, इसके अलावा इन टैंकों में ऑटो लोडर को भी लगाया जा सकता है, जो टैंकों के रेट ऑफ फायर को पर मिनट छह से आठ तक बढ़ा सकता है, जिससे दुश्मन के ऊपर ताबड़तोड़ हमला भी किया जा सकेगा। टैंकों में एक लेजर रेंज फाइंडर और बैलिस्टिक प्रोटेक्शन सिस्टम भी लगाया गया है, जो दुश्मन के एंटी टैंक मिसाइल और दुश्मन के टैंक प्रोजेक्टाइल को भी रास्ते में ध्वस्त कर पाएगा और टैंकों के सुरक्षा को भी पुख्ता करेगा। दोस्तों, जहां पे दूसरे तरफ हल्के वजनी टैंकों को वजन कम करने के लिए सुरक्षा के ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता है, वहीं पे रशिया के इन हल्के वजनी टैंकों को सुरक्षित बनाने के लिए आर्मर प्रोटेक्शन के जगह कुछ दूसरे तरीके को अपनाया गया, जो टैंकों को सुरक्षित भी बनाता है और घातक भी बनाता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।